नमस्कार, मैं हूं काव्या कौशिक और आप देख रहे हैं Bihar InShots. अक्सर ऐसा देखा जाता है कि लोग बड़े पोजीशन या बड़ा मुकाम मिलने पर अपने निजी काम या फिर अपने छोटे कामों को छोड़ देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको बता दें कि गया की डिप्टी मेयर chinta devi जो हैं, डिप्टी मेयर बनने के बाद भी आज भी वो अपने पहले के कामों को नहीं छोड़ी हैं। बता दें कि वो आज भी अपने गाय भैंस के गोबर और तमाम साफ सफाई का जो काम है वो करती आ रही हैं डिप्टी मेयर बनने के बाद भी। इस मामले में आपको बता दें कि जब chinta devi ने जीत हासिल की थी तब उनका उनको जो बधाई देते हुए नीति आयोग के अधिकारी ट्विटर हैंडल पर बीते 11 जनवरी को ट्वीट करते हुए लिखा था, रूढ़िवादिता को तोड़ना और परिवर्तन को प्रेरित करना। उनका फोटो लगाकर ट्विटर पर नीति आयोग के द्वारा ये चीज़ लिखा गया था। आपको बता दें कि chinta devi जो हैं डिप्टी मेयर बनने के बाद भी अपने कामों को नहीं छोड़ी हैं। आप पहले chinta devi को सुने कि उनका क्या कुछ कहना है।
और नमस्कार करें।
अच्छा, ये थोड़ा सा बता दीजिए कि अ, गया एक ये पद पर पहुँचे हैं तो कैसा कैसे विकास करेंगे?
ऐसे करेंगे, सारा लोग को लेके चलेंगे। जहाँ पर टूटा फूटा है वहाँ अपने स्तर से कुछ देखेंगे, मतलब कुछ करेंगे आप अपने स्तर से, लोगों का नज़र में आएगा तो लोग उनके खुद आगे बढ़ाएंगे, सब जनता बढ़ाएंगे। क्या ये सरकार को काम थोड़ी है कि अपने से ए, उनको बोलेगा उनको बोलेगा ऐसे करना नहीं। ये आप अपने स्तर से हर लोग से प्रेम से बोलना है, प्रेम से चलना है, प्रेम को लेके चलना है, महिला को लेके चलना है, सारा जनता को लेके चलना है, अपने स्तर से लेके चलना है तो लोगों आगे बढ़ेंगे।
अच्छा, पहले झाड़ू लगाते थे।
हम तो पहले झाड़ू लगाते थे तो हर आदमी हमको बोलता था कि मैया थोड़ा इधर कर दे, मैया थोड़ा उधर कर दे।
ट्विटर हैंडल पर लिखा है कि आपकी जीत उदाहरण के योग्य है, क्या कहेंगे इस पर?
इस पर कहेंगे यही कि जितना मेरा गया के महिलाओं है और भाई लोग हैं, सब अपना स्तर से ऐसे चलें कि लोगों का देख के अच्छा लगे। जैसे आज हम आए हैं इस तरह से सब लोग करें तो बहुत अच्छा है। और इनकी अच्छी है कि मतलब बहुत गया में बेरोजगारी है तो ऐसा करे सरकार की बेरोजगारी को रोज़गार भी दे तो करेंगे। इसलिए कि निगम हमको इसीलिए बहाले किया है। तो ये स्थाई पर, ये स्तर पर हमको उन्होंने बोला, वो लोग सारा जनता कि आप खड़ा होइए, हम आपको वोट देंगे। हम कोई को काम ने बाधा नहीं किए, सारा जनता को काम करते गए और वो लोग हमको बढ़ावा देते गए।
अच्छा, एक भगवतिया देवी भी जीती थी और एक आप हैं।
तो भगवतिया देवी जीती ना, तो भगवतिया देवी तो गया में आता है नहीं, वो तो सिर्फ दिल्ली में बैठा है। गया को लोग को भी ताकना चाहिए ना कि हम कैसे करें। तो गया में तो कुछ कर नहीं रहा है, गया में करना चाहिए बहुत, क्योंकि
मतलब वो भी एक महिला थी, उसी तरह से आप भी मतलब कि
हाँ, उसी तरह हम भी खड़ा हुए हैं। अब देखिए क्या करते हैं।
हम्म।
और ये तो हम, मेरा पास सुझाव है कि गया को ऐसा नया ज़िंदगी दे दें कि ताकि लोगों कहे कि chinta devi जीता है तो कुछ कर रहा है।
तो फिलहाल में जो ट्विटर हैंडल पर लिखा उसके लिए धन्यवाद देते हैं।
हाँ, उसके लिए धन्यवाद देते हैं और बहुत बहुत सारा जनता को शुभकामना दे रहे हैं।
ठीक।
आपने Dy.Mayor chinta devi को सुना, जिनका कहना है कि चुनाव लड़ना एक बहुत ही सहज काम है। वो जब चुनाव लड़ने के लिए खड़ी हुई थी तो उनको ये चीज पूरा विश्वास था कि उनकी छवि को लेकर जनता उन्हें वोट करेगी और यह भी सही था, साबित हुआ। वहीं डिप्टी मेयर बनी और डिप्टी मेयर बनने के बाद उनका पद जो है अहम बताया गया। वहीं chinta devi जो कर्ज ली थी चुनाव लड़ने के लिए, उसे अब वो कर्ज को पूरा कर रही हैं। बता दें कि आज भी वो गाय भैंस के गोबरों के साथ गोबर उठाती हुई नजर आई हैं। आप तस्वीरों में भी साफ तौर पे देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से chinta devi जो है अपने निजी कामों को नहीं छोड़ी हैं। वहीं आपको बता दें कि उनका कहना है कि वह जीत गई तो लोगों की भलाई कर रही हैं। chinta devi कहती हैं कि gaya nagar nigam क्षेत्र का ऐसा विकास करूंगी और गया के लोग हमेशा इस चीज़ को याद रखेंगे। आपको बता दें कि chinta devi जो डिप्टी मेयर है गया की, वो साफ तौर पे कहती हुई नजर आई हैं कि वो अगर जीती हैं तो जनता के विश्वास पे खरा उतरेंगी और गया का विकास भी करेंगी। और वहीं आपने यह भी देखा कि chinta devi जो है अपने निजी कामों को या फिर पुराने कामों को डिप्टी मेयर बनने के बाद भी नहीं छोड़ी हैं। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।